नमस्कार, स्वागत है आपका swami ji यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, आज का भाषण है श्रीमद् भागवत कथा या राम कथा के लिए या कोई धार्मिक कार्यक्रम के लिए, सत्संग के लिए भी आप इस स्पीच का प्रयोग कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं कहूँगा कि हमारी वेबसाइट है हीलर बाबा डॉट कॉम, वहाँ से आप टाइप किया हुआ मैटर शायरी स्पीच ले सकते हैं। इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और आप हमारी वीडियो देखते हैं तो कमेंट जरूर करें कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आपको वीडियो कैसी लगती है और इसके साथ साथ आपको किस तरह से और ज़्यादा अच्छे से सिखाया जा सकता है ताकि मैं अपने काम को बेहतर कर सकूं। और ये स्पीच आप शुरुआत करें इसको बेहतर तरीके से तैयारी करके कि आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के तो हजारों इंसान हैं। सर्वप्रथम मानव चेतना को जागृत कर रहे कथा व्यास श्री सुधीर जी को चरण वंदन करता हूं, जो व्यासपीठ के उत्तरदायित्व को निभाते हुए हमारी सनातन संस्कृति को अमरत्व प्रदान कर रहे हैं। भक्ति भाव से ओतप्रोत प्रांगण में उपस्थित घर की लक्ष्मी बहन बेटियां, माताएं, युवा शक्ति और बुजुर्गों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज इस मंच पर मुझे अपने विचार रखने का सुअवसर मिला है, इसके लिए मैं आप सभी का आशीर्वाद चाहूंगा। किसी भी राष्ट्र के लिए उसकी सांस्कृतिक विरासत अहम होती है, क्योंकि हमारी संस्कृति हमारी प्राचीन आस्थाओं से जुड़ी होती है। हमें इस बात पर गर्व है कि हमारी सनातन संस्कृति की आधारभूत संरचना हुई है। हमारा आधार है हमारे ग्रंथ, वेद, शास्त्र, उपनिषद, जिनमें मानव जीवन का वास्तविक सार बताया गया है। आज इस व्यासपीठ से हम इस कथा को सुनकर ऐसे संकल्प लें जिससे भारत भूमि पर फिर से हमारी सभ्यता और संस्कृति दीप्तमान हो। भारतीय नारी की करुणा, प्रेम, अतिथि सत्कार हमारी भक्ति परंपरा का परिणाम है। आज हम युवा प्रेरणा लें श्री राम के जीवन से, जिन्होंने अपनी युवा अवस्था में वनवास को स्वीकार किया और राजगद्दी को छोड़ दिया और रावण का संहार किया। भरत जैसा भाई जिसने चौदह वर्ष भाई राम की चरण पादुकाओं को राज सिंहासन पर विराजमान किया। जरूरी नहीं कि आज हमें ऐसे त्याग करने पड़े, पर जीवन के हर मोड़ पर हम अपनी गीता, पुराण, रामायण से प्रेरणा ले सकते हैं। बहन बेटियों के प्रति पवित्रता का भाव रखें, युवा शक्ति स्वावलंबी बने, अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाकर राष्ट्र निर्माण में सहयोग दें। हमारे ग्रंथ यह कथा हमें इसी भाव के लिए प्रेरित करती है कि हम अपनी आत्मिक योग्यता को पहचानें, आत्म स्वरूप के दर्शन करें, आत्मविश्वास के बल पर महान उपलब्धि प्राप्त करें, निर्भय होकर भारतीय संस्कृति और सनातन धर्म की रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहें, क्योंकि सभ्यता रहेगी तो हम रहेंगे।
एक बार पुनः आप सभी श्रोताओं का आभार प्रकट करता हूं और व्यासपीठ पर विराजमान कथा व्यास श्री सुधीर जी को प्रणाम करता हूं। भक्ति भाव के कार्यक्रमों के लिए निष्ठावान आयोजकों का तहे दिल से आभारी हूं, जिन्होंने इतना सुंदर ढंग से इस कार्यक्रम का आयोजन करवाया। आप सभी का आभार, प्रणाम, जय श्री राम। तो इस तरह से आप भाषण दीजिए, आपका भाषण बहुत ही खूबसूरत होगा। सीखते रहिए पब्लिक स्पीकिंग टिप्स और बेहतर तरीके से सीखने के लिए तो आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और सीख सकते हैं। धन्यवाद।